हेलो गाइज है फो गाइज मुझे पानी जल रहे था फो गाइज हम अच्छे होंगे हम भी बल्या है फो गाइज हम दर्या डोटी बना रहे हैं वाइज हेलो गाइज वेलकम बैक तो माइ न्यू बलोग तो आज है होली और मेरे बैटो खेल रहा है आज होली बच्चों के साथ देखे कैसे खेल रहा है सोभी हेलो गाइज करो हेलो गाइज यह देखे स्टोबरी खेल रही है होली बच्चों के साथ बच्चों में पूरे इवेंट बना रहा हुआ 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 है बना रहा हुआ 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 है अंटी और यह मेरी अंटी और अंटी ने भी मुझे किलर लगाया और मैंने अंटी लगाई या और गाइज मैंने कड़ी चावल बनाये आज कड़ी चावल और रोक्ती क्योंकि ना कल बेमने पकवानी बनाये चावमी बनाये थी पूरी बनाये थी और शाम को भी सायद सोच रहे हैं हम ब्रेट पकोडे या फिर पकोडी अलु की और प्याज बगार की पकोडी बनाएंगे तो इसलिए अबने आज सुबह ना हरका ही बना लिया था और मेरा अब शुबूरी क्या खा रहे है स्टोरी खा रही है कडी चावल पहले खाती नीती कडी और अब इसे थोड़ी पसंद आने लागी है कडी चलो गाइस मिलते हैं थोड़ी देर में और इस हम ना दोके हम वेटे फ्री स्टोपरी के तो कलर भी नहीं कर दा जय अब्सक्ता सब लगा हुआ है आज ये ने बहुत पक्के वाले कदर से खेल लेगी देखो कितना सारा कलर उतरा नी इसके भी चहरे से पर इसने इंजोिय किया आज बहुत जादा है ना से इंजोय किया आपको कैसे लगा गंदा है इसके उपर बच्चों ने पानी डाल डाल तो भूत सारा थंड़ा थंड़ा तो इसलिए कहा है मुझा अच्छ नहीं लगा। और स्टाबरी खा रही हो अब क्या खा रहा रहे है मत्या दिखा दो। दिखाओ गाईस को दिखाओ। गाईस को खिरवरी खा रही है लिए मच्स an ें उसा अच्छ है लगता है खिरा बहुत। और हम भी फ्री ओगे थे नहां दो गई और यह देखो समुझा कमरे गढालत करकी है मेरे तो पूरे दिन तोड़ी चाय वाई और अब हम चाय प्योंगे आप मैं तो पीली है पीने के बात पूछ रही है मैंने सुचा ही लेटे हुए देना तो मैंने सुचा बई मैंने की बादें को ना दूंगी मैंने पीनी अब आम दो चार दिन बाद हम घूमने जाएंगे इस्टोबी कहाँ पर जाएंगे बताओं बड़ी कार में ऐसे नहीं करते बटा अच्छा बताओं आप पढ़ाई करोगे और आ येस्ट बता करने ही पढ़ाई तो ए भी सिव्टी ए भी सिव्टी ए भीसी बताओं ये नॉघ्याई के नाम से जब स्पूल जाती थी ना था तो उसे बड़ा मजा आता था कि हंखे मुझे बड़ना है ये है और अब अब इससे वी मन नी करता बिल्कुल पढ़ने का कि नहीं पढ़ना नहीं है मुझे बिल्कुल अब इसके छुट्ट्य भी पढ़ी हुए ना तो बच्चों का खेर करता ही नहीं है मन कोई नहीं पढ़ लेगी तो लोग आज मिलते हैं शाम के खाने पे जब हम बनाएंगे पकोड़ी और गाइस यह देखो मैंने ना आज पूसरी मैंने ना आज वो बनाया था मक्षन से घी बनाया था और यह मैंने च्छांद यह था वो दुआ रगी लगी चलनी मेर से इसे रग देती मैं साइन में और या अधा अंधिश्ण को यह काम दिना गड़बड़ के बना था यह काम यह दो आज दे आज गड़बड़ के बना चुछा में और यह मैंने चटनी बना ली था ग्रीण वाली और बढ़ी टेस्टी मुनी है पानी आ रहा है मुह में देख और यह मैंने लच्छे की तरह यह आलू प्याज दोनों काट लिये थे हम ऐसे बनाते हैं पकोडी गोल वाली यह थोड़ी अच्छी नहीं रखती है इसमें नमक मिर्चमने डाल दिया है और आप हम इसमें बेसन वगरा मिलाएंगे और फिर जब प्रेडी जाएंगे ना फिर आपको दिखाएंगे हम चोड़ो गाइस मिलते हैं थोड़े देर में और गाइस यह देखी मैंने बेसन मिक्स करनी जाथा अब थोड़ा सा रेस्ट कर लेगा यह 10 मिनट के लिए और यह मैंने ओल बी गरम कर लेगा दूवा निकल गया है अब अब मिलते हैं थोड़े देर में और गाइस देखो हमारी है ना पकोड़ी बनके हो चुकी है रैडी अभी मैंने और रख रखी हैं पकोड़ी बनने के लिए और यह है ग्रीन चट्नी और यह है रेड सॉस और स्टोबरी के चैसी लग रहे हैं आपको बताओ बैटू बोर्य के बताओ टेस्टी है टेस्टी है स्टोबरी ने पास कर दी अब तो बस मेरा दिन बन गया स्टोबरी को पसनानी चीए और से पापा को पसनानी चीए चीज और गाइस बहुत यम्नी बनी है खा कर दिखाती हूं मैं आपको प्रिस्पी भी है बोट मज़ा आगया आप बताना खा के कैसी है खा के देखो एक दम बढ़िया बन गया यम्नी खा के देखो एक खा के मैंने दोनों का पसनानी चीए चीज तो गाइस चलो मिलते हैं नेक्स व्लोग में और हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करो ठीक है ने ने स्टोबरी बाइगाइस बाइगाइस